दोस्तों अब तक तो आपको मालूम पढ़ ही गया होगा कि मसुहूर एक्टर और बिग बॉस 13 के विजिता सिधार सुकला का निधन हो चुका है उनका निधन हार्ट अटेक के कारण हुआ है 40 वर्षी सिधार सुकला का निधन आस्पताल में पहुंसने से पहले ही हो गया सिधार सुकला की मौत से फिल्म और टीवी इंड़स्टरी सदमे में है सिधार्थ के फैंस इस बात पर विश्वास करने को तैयार नहीं है कि एक्टर उनके बीच नहीं है कपूर अस्पताल से मिली जैनकाई के मुताविक सिधार सुकला का निधन दिल का दवरा पढ़ने के कारण हुआ है जैनकाई के मुताविक सिधार सुकला ने सोने से पहले कुछ दवाईयां खाई थी जिसके बाद वो सुबा उठी ही नहीं सके ड़क्टर्स के मुताबिक सिधार सुगला को हार्ट एटेक हुआ था वहीं सिधार सुगला की मौद से पुरी फिल्म डूस्ट्री और टीव इंडूस्ट्री काफी दुख भरे कमेंट भी कर रही है उन्हें में से दो नामों के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने सिधार सुकला के मौत पर कॉमेंट किया है पहले नाम आता है खिलाडी कुमार यानि की अक्षे कुमार अक्षे कुमार बॉलीवूट की एक ऐसे अफनिता हैं जो हर किसी की मदद में आगे रहते हैं और साथ ही किसी के साथ अगर कोई हास्सा होता है तो अक्षे कुमार उनमें सबसे आगे अक्षे कुमार जरूर रहते हैं तो अक्षे कुमान ने भी सिधार सुकला की मौत पर दुख जताया और ऐसा कोमेंट किया वहीं बॉलीवुड का नया अक्टर जो की मिथुन चक्रवर्ती का बेटा है नमासी चक्रवर्ती इन्होंने भी अपने इंस्टाग्राम के जरिये सिधार सुकला की मौत पर दुख जताया उन्होंने इंस्टाग्राम स्ट्रेटस पर इस दुख की जानकारी दी और साथ ये और भी कुछ बॉलिवुड आक्टर हैं जिनोंने सिधार सुगला के मौत पर दुख जटाया है फिलाल तो हम सब को दुख है सिधार सुगला के मौत पर क्योंकि सिधार सुगला एक ऐसे एक्टर थे जो अपने संभर से यहां तक पहुंचे थे